तो दोस्तों, आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं एक Indian Telugu language horror comedy social movie को, जिसका नाम है Katha Kanchiki Manam Intiki, यानी कि the tale goes to Kanchi and we go home. ये एक काइंड ऑफ एंथोलॉजी है, लेकिन इसके अंदर बात यह है कि सारी कहानियां एक मोमेंट पर आकर जुड़ जाती हैं, यानी कि सारे कैरेक्टर एक दूसरे से मिलते हैं और एक दूसरे के दोस्त भी बन जाते हैं। मूवी के अंदर एक शमशान घाट होगा, एक बंगलो होगा जिसके अंदर कुछ ना कुछ खतरनाक होने वाला है, तो वीडियो को एंड तक देखना। और अगर आप इस मूवी को देखना चाहते हैं तो आप Amazon Prime Video पर जाकर देख सकते हैं। तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। तो मूवी की शुरुआत एक अनाथ आश्रम से होती है जिसका नाम मदर टेरेसा चैरिटेबल ट्रस्ट होता है। यहाँ पर हम एक करोड़पति आदमी को देख पाते हैं जो कि अनाथ बच्चों के लिए काफी सारी चीजें लेकर आया था, और यहाँ मौजूद लोगों की बातों से हमको ये पता चलता है कि ये इंसान इन अनाथ बच्चों के लिए कुछ ना कुछ हमेशा करता रहता है। साथ ही साथ इसके पास मौजूद पैसों का इसको जरा भी घमंड नहीं है, इसलिए इसकी इमेज सभी लोगों के सामने काफी ज्यादा अच्छी थी। अब यहाँ से सीन कट होकर एक छोटे से घर में आता है जहाँ पर एक औरत जिसका नाम धनलक्ष्मी था, वो अपनी किस्मत को कोस रही होती है क्योंकि उसके परिवार वालों ने उसकी शादी एक मूवी स्क्रिप्ट राइटर से कर दी थी जिसका नाम नंदी होता है। लेकिन उसका काम जरा सा भी अच्छा नहीं चल रहा था और इनके घर में पैसों की बहुत ही ज्यादा तंगी थी, जिस वजह से इन्होंने किसी भी चीज का बिल तक नहीं भरा था, साथ ही साथ हाउस रेंट भी नहीं दिया था। यहाँ तक कि ये अपनी बेटी की स्कूल फीस तक नहीं भर पा रहे थे। धनलक्ष्मी तभी नंदी को धमकी देती है कि अगर जल्दी से उसने पैसों का जुगाड़ नहीं किया तो ये इसकी लिखी गई हर स्क्रिप्ट को रद्दी के भाव बेच देगी, जिसको सुनकर नंदी इसको शांत करवाता है और बताता है कि आज उसको एक Director से मिलने के लिए जाना है और अगर आज उसकी स्क्रिप्ट Director को पसंद आ जाती है तो ये स्क्रिप्ट्स के मिले हुए एडवांस से वो सारे बिल को भर देगा। अब इतना बोलकर वो वहां से जाने लगता है, लेकिन बाहर उसका मकान मालिक उसका इंतजार कर रहा था और जैसे ही नंदी बाहर निकलता है वैसे ही वो उसको पकड़ लेता है और उससे सारा हिसाब क्लियर करने के लिए कहता है। तभी नंदी उससे कुछ समय का समय मांगता है, लेकिन मकान मालिक उसको धमकी देता है कि अगर आज उसने रेंट पे नहीं करा तो वो उसके घर के बाहर ताला लगा देगा। खैर अब यहाँ से सीन शिफ्ट होता है और हम कहानी के मेन लीड पर आते हैं जिसका नाम प्रेम है। प्रेम एक सुबह मस्त नींद लेकर उठता है और नहा धोकर मस्त कपड़े पहनकर अपने पूर्वजों की फोटो के सामने खड़ा होता है। उसके नाम पर इतनी सारी प्रॉपर्टी करने के लिए वो शुक्रिया अदा करता है, पर असल में ये सब तो उसका सपना था। हकीकत ये थी कि उसकी आंख एक किराए के घर में खुलती है जहां पर बाहर काफी सारी औरतें उससे गेट खोलने के लिए कह रही थी, क्योंकि प्रेम ने इन सब के ही घरों की लड़कियों को छेड़ दिया था और ऐसा इसलिए क्योंकि अब वो शादी करना चाहता था, लेकिन उसकी किस्मत इतनी ज्यादा खराब थी कि उसको कोई भी लड़की भाव नहीं दे रही थी। खैर तभी प्रेम उन सभी औरतों से बहसबाजी करके उनको बाहर भेज देता है।
और अब वो फाइनली अपने पूर्वजों की फोटो के सामने आता है जो कि एक टाइम पर राजा हुआ करते थे, उनको काफी बुरा भला कहने लगता है। और आगे वो भगवान से ये भी विश करता है कि कम से कम उसकी जिंदगी में एक लड़की तो आ जाए। खैर अब रात में एक सुनसान इलाके में हम कुछ गुंडों को देख पाते हैं जो कि प्रोस्टिट्यूट्स को ढूंढ रहे थे। तभी यहाँ पर एक लड़की आती है जो कि उनसे बीस हजार एक रात के लिए चार्ज करती है और ये लोग भी उसकी सुंदरता को देखकर उसको अमाउंट दे देते हैं। पर अब इन सब में बहस होने लगती है कि पहले कौन उसके साथ जाएगा। अब ये लोग इस चीज का फैसला करने के लिए गेम खेलने लगते हैं। अब जितने में ये गेम खेल रहे थे उतने में ही वो लड़की इनको ऐसे ही छोड़कर वहां से चली जाती है और बाद में ये गुंडे उसको ढूंढ नहीं पाते। अब यहाँ से सीन एक गर्ल्स हॉस्टल में आता है जहाँ पर काफी सारी लड़कियां दीक्षा नाम की एक लड़की के बारे में बातें कर रही थी कि वो वापस से दस हजार की शर्त जीत गई। खैर इतने में ही वो लड़की जिसने गुंडों से बीस हजार रुपए लिए थे वो वहां पर पहुंच जाती है और तब जाकर हम ये समझ पाते हैं कि वो कोई प्रोस्टिट्यूट वगैरह नहीं थी। असल में वो एक नॉर्मल कॉलेज में पढ़ने वाली लड़की है जो कि शर्त के चलते ऐसे कपड़े पहनकर बाहर निकल गई और अब वो शर्त जीत गई थी। अब यहाँ आने के बाद में वो अपने एक लॉकेट को अपने सभी दोस्तों को दिखाती है जो कि उसकी दादी ने उसको दिया था और उसके हिसाब से जब तक ये लॉकेट उसके पास था तब तक ये किसी शर्त को नहीं हार सकती थी। खैर अब ये अपनी दोस्तों से अपना विनिंग अमाउंट लेती है और जाकर अपने रूम में आराम से सो जाती है। खैर अब इसके बाद सीन आता है जहां पर हम कन्हैया नाम के एक चोर को देख पाते हैं जो कि एक घर के अंदर चोरी करने गया था। वो वहां से अब सारा सोना और साथ ही साथ जरूरी सामान उठाकर वहां से निकलने लगता है। लेकिन जब ये नीचे पहुंचता है तो रूम के अंदर से उसे एक औरत के रोने की आवाज आ रही थी। वो अपने पति से घर की दिक्कतें शेयर कर रही थी, साथ ही साथ उससे मर जाने तक की बात भी कर रही थी, जिसको सुनकर कन्हैया को बहुत ज्यादा बुरा लगता है और वो उस सामान के साथ साथ जो उसने चुराया था वो अपना सामान भी उसी घर की अलमारी में रख देता है। फिर जब वो वहां से बाहर निकल रहा होता है तो उसको ये पता चलता है कि जिस रूम के अंदर से उसको आवाजें आ रही थी दरअसल वो टीवी रूम के अंदर था, जिसके अंदर परिवार के सभी लोग बैठकर एक इमोशनल शो देख रहे थे और ये सारी लाइंस उस शो की थी, जिसके चलते उसने अपना ही नुकसान करवा लिया। अब ये ऊपर जाकर वापस से सब कुछ चुरा पाता तभी ये नीचे गिर पड़ता है और मजबूरी में उसे वहां से भागना पड़ता है। खैर अब अगले दिन हम प्रेम को देख पाते हैं जिससे एक पंडित बचने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि प्रेम ने उसको शादी करवाने के लिए कहा था, लेकिन लाख कोशिशों के बावजूद भी पंडित प्रेम की शादी नहीं करवा पाया। तब पंडित प्रेम से बात करते हुए ये बताता है कि वो चाहे इस जन्म में कितना भी दान धर्म कर ले लेकिन उसकी शादी नहीं हो सकती। प्रेम अब वापस से पंडित को मनाने में लग जाता है कि वो उसके लिए किसी विधवा लड़की को भी ढूंढ देगा तब भी चलेगा। और तभी पंडित जी के पास एक लड़की का रिश्ता देखने के लिए कॉल आता है, जिसको सुनकर पंडित प्रेम से तैयार होने को कहकर उस लड़की के घर में लेकर जाता है, जहां पर प्रेम को शादी करने की बहुत ही ज्यादा जल्दी थी। लेकिन यहाँ भी उसकी किस्मत फूटी होती है क्योंकि वो लड़की पहले से ही तीन महीने प्रेग्नेंट होती है। पर क्योंकि प्रेम को तो बस शादी करनी थी इसलिए वो इस लड़की से भी शादी करने के लिए हाँ बोल देता है। मगर प्रेम की अच्छाई को देखकर वो लड़की ही उससे शादी करने के लिए मना कर देती है और लास्ट में प्रेम से ये कहती है कि you deserve better than me.
अब ये देखकर प्रेम थोड़ा सा सेंटी हो जाता है और अब उसको पंडित जी संभालते हुए ये कहते हैं कि वो उसके लिए किसी ना किसी लड़की को जरूर ढूंढेगा क्योंकि वो दिल का काफी अच्छा है। खैर अब वापस से कन्हैया के पास सीन शिफ्ट होता है और वो घर के अंदर घुसता है और बड़े ही आराम से यहाँ पर एक के बाद एक सबको बेहोश करके सब कुछ चुरा लेता है। तभी यहाँ पर हम एक लड़की को भी देख पाते हैं जिसके घर में चोरी हो गई थी और चोर उसकी आंखों के सामने घूम रहा था, लेकिन ये बेचारी पबजी ही खेले जा रही थी। मतलब देख रहे हो पबजी की बीमारी कितनी बुरी होती है, चोरी भी हो जाए पता नहीं चलता, इतना ज्यादा एडिक्टिव होता है। एंड थैंकफुली मैंने आज तक इस गेम को कभी भी अपने फोन के अंदर, लैपटॉप के अंदर इंस्टॉल ही नहीं किया। खैर अब वहीं नंदी अपने दोस्त के पास आया हुआ था क्योंकि उसकी स्क्रिप्ट इस बार भी सेलेक्ट नहीं होती। साथ ही साथ वो जहां पर भी अपनी स्क्रिप्ट्स को लेकर जाता था वहां पर सभी लोग उससे हॉरर स्क्रिप्ट्स मांगते थे, लेकिन ये फैमिली ड्रामा लिखा करता। अब इस चीज के सॉल्यूशन में इसका दोस्त उसे कुछ हॉरर मूवी सजेस्ट करता है और उन्हें देखने के लिए बोलता है ताकि उसको आगे की हॉरर मूवीज के लिए आइडिया मिल पाए। दूसरी तरफ प्रेम लड़की के मामले में वापस से अपनी किस्मत आजमाने पहुंच जाता है एक प्रोस्टिट्यूट के पास में और अब वो उसको भी शादी करने के लिए कन्विंस करने लगता है। लेकिन बाद में जब वो प्रोस्टिट्यूट इससे इसकी सैलरी के बारे में पूछती है तो प्रेम को पता लगता है कि ये प्रोस्टिट्यूट ही महीने का उससे दस गुना ज्यादा कमा लेती है और अब यहाँ से भी इसको खाली हाथ लौटना पड़ता है। साथ ही साथ प्रोस्टिट्यूट से भी उसको सेम डायलॉग सुनने को मिलता है कि यू डिजर्व बेटर. खैर तभी उस बेटर लड़की के सपनों में खोया हुआ प्रेम वहां से बाहर आता है, जहां पर उसकी नजर कुछ गुंडों के ऊपर पड़ती है जो कि एक सुंदर लड़की को छेड़ रहे थे। तभी प्रेम जो कि आशिक मिजाज आदमी है उसको इस लड़की को देखते ही प्यार हो जाता है और ये उसको बचाने के लिए उन सभी गुंडों से भिड़ता हुआ उन सबको बहुत मारता है। लेकिन उसके दिल के अरमान आंसू बनकर तब बह जाते हैं जब उसे ये पता चलता है कि वो लड़की उसको भैया बोलकर वहां से चली गई है। अब इस बात से प्रेम बहुत ही ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाता है। अब तभी हमें नंदी को दिखाया जाता है जो कि अपने दोस्त के सजेस्ट करने पर पूरी रात हॉरर मूवीज देख रहा था और सुबह उसके दिमाग पर इस चीज का इतना गहरा असर होता है कि उसकी बीवी, उसकी बच्ची, साथ ही साथ उसका मकान मालिक सब में उसे भूत नजर आ रहे थे जो कि उसको बात बात पर ताना दे रहे होते हैं, इसलिए वो वहां से भाग जाता है। खैर तभी हम उस हॉस्टल वाली लड़की दीक्षा और उसके दोस्तों को वापस से देख पाते हैं जिनकी नजर भी कुछ गुंडों पर पड़ती है जो कि कॉलेज के बाहर एक लड़की को छेड़ रहे थे। और यहाँ पर अब दीक्षा की दोस्त वापस से उससे शर्त लगाती है कि अगर वो बिना हंगामा करे उस लड़की को बचा लेगी तो वो उसको पैसे देगी। खैर ये सुनकर दीक्षा इस चैलेंज को एक्सेप्ट करती है और पहुंच जाती है उन गुंडों के सामने जिनको दीक्षा उस लड़की को छोड़ने के बदले में उसके साथ कॉफी पर चलने का ऑफर देती है। ये बात सुनकर वो गुंडे भी उस लड़की को छोड़ देते हैं और तब दीक्षा इनको एक नंबर देती है जो कि उसी लड़की का था जिसने दीक्षा से शर्त लगाई थी, जिससे कि वो लोग यहाँ से चले जाते हैं और दीक्षा शर्त को वापस से जीत जाती है। खैर अब वहीं प्रेम जो कि सारी उम्मीदें शादी की छोड़ चुका था वो एक बहुत ही बड़े स्वामी जी के पास जाकर अपने बारे में पता करने की सोचता है और उसी सेम स्वामी जी के पास में हम लोग नंदी को भी देख पाते हैं जिसको आज सुबह से ही भूत दिख रहे थे।
तभी स्वामी जी समझ जाते हैं कि उसे भ्रम हुआ है, तो वो कोई मंत्र पढ़कर उसके सबकॉन्शियस माइंड को स्थिर करते हैं, जिसके बाद नंदी सही हो जाता है। खैर तभी वहां कन्हैया आ जाता है जो कि स्वामी जी से ये पूछता है कि उसका भविष्य क्या होगा और वो चोरी कैसे छोड़ सकता है। उसको देखते ही स्वामी जी बताते हैं कि अगर उसने चोरी नहीं छोड़ी तो वो एक भूत बंगलों के अंदर कैद हो जाएगा और बहुत ही बुरी चीजें उसके साथ होंगी। लेकिन उसको इस बात पर यकीन नहीं होता और वो वहां से चला जाता है। खैर तभी वहां पर प्रेम आता है जो कि अपनी समस्या के बारे में उनसे पूछता है। तब स्वामी जी उसको ये बताते हैं कि इसमें उसकी कोई गलती नहीं है, उसके पूर्वजों ने जो गलती करी थी उसका हर्जाना वो भुगत रहा है। और ये सुनकर प्रेम को बहुत गुस्सा आता है। तभी हम दीक्षा को देख पाते हैं जिसे अगले दिन वही गुंडे पकड़ लेते हैं जिनको उसने अपनी दोस्त का नंबर दे दिया था और उनको दीक्षा की चालाकी के बारे में पता चल गया था, जिसके चलते वो उसको शूट कर देते हैं और दीक्षा बहुत दूर जाकर गिरती है। और अब गुंडों के यहाँ से जाने के बाद में उसके सभी दोस्त उसकी बॉडी के पास पहुंचते हैं, लेकिन इस बार भी दीक्षा दादी के दिए हुए लॉकेट की वजह से बच गई थी, जिसके लिए वो शाम को उनका शुक्रिया करती है। तब उसकी एक दोस्त ये बोलती है जिनकी इच्छा जीते जी पूरी नहीं होती वो लोग भूत बन जाते हैं और शायद दीक्षा की दादी ही भूत बनकर बार बार उसकी हेल्प करती है। लेकिन दीक्षा को आत्माओं पर, भूत वगैरह पर विश्वास नहीं था और उसे ये सब बस उसका लक लग रहा था। खैर अब दीक्षा की ऐसी बातों को सुनकर उसकी फ्रेंड उससे ये कहती है कि उसे एक और शर्त पूरी करनी होगी, उसे रात भर शमशान घाट में गुजारनी पड़ेगी, जिसके लिए वो मान जाती है। रात में हम प्रेम को भी सेम शमशान घाट में देख पाते हैं जो कि अपने दादा और अपनी दो दादियों की कब्र के सामने आकर उन्हें बुरा भला कह रहा था और क्योंकि उसने बहुत ही ज्यादा शराब पी ली थी तो वो वहीं बेहोश हो जाता है। तभी हम नंदी को भी देख पाते हैं जो कि खुद भी शमशान घाट में आया था ताकि वो एक बहुत बढ़िया स्क्रिप्ट लिख पाए। वो इस चीज से काफी डर रहा था, लेकिन फिर भी वो हिम्मत करके एक जगह बैठ जाता है। खैर थोड़ी देर के बाद में हम कन्हैया को भी यहीं आता हुआ देख पाते हैं जो कि पुलिस से बचने के लिए यहाँ पर आ गया था। और तभी यहाँ पर हम सफेद साड़ी में दीक्षा को देख पाते हैं जो कि जानबूझकर ऐसा गेटअप बनाकर आई थी ताकि कोई भी रात में उसको छेड़ ना पाए। अब नंदी अपनी स्क्रिप्ट को बोल बोल कर रीड कर रहा था कि तभी उसकी नजर दीक्षा के ऊपर पड़ जाती है, जिसको देखकर वो काफी डर जाता है और यहाँ से भागने की कोशिश करने लगता है। अब भागने के दौरान वो प्रेम से टकरा जाता है जो कि बेहोश पड़ा हुआ था। तभी नंदी को लगता है कि ये लाश है और इसलिए यहाँ से भागने लगता है। साथ ही साथ कन्हैया की भी नजर प्रेम पर पड़ जाती है और उसको भी ऐसा लगता है जैसे कि ये एक लाश है, लेकिन यहाँ भी ये चोरी से बाज नहीं आता। वो प्रेम का सारा सामान चुराने लगता है, लेकिन तभी प्रेम की भी आंख खुल जाती है, जिसको देखकर कन्हैया यहाँ से भागने लगता है। वो डर जाता है कि लाश उठ कैसे गई और इस तरह से ये चारों एक दूसरे को भूत समझकर एक दूसरे से डरते हुए पूरे शमशान घाट में इधर उधर भागने लगते हैं। लेकिन प्रेम जिसको प्यार का भूत चढ़ा हुआ था वो असल जिंदगी में प्यार करने के बजाय भूत से ही प्यार करने का डिसाइड कर लेता है।
और यही सब सोचते हुए वो पहुंच जाता है दीक्षा को इम्प्रेस करने के लिए, जो कि भूत के गेटअप में थी। और अब यहाँ पर प्रेम और बाकी सबको पता चल जाता है कि इनमें से कोई भी भूत नहीं है। खैर अब रात ज्यादा हो गई थी, इसलिए ये लोग पास में ही एक घर में पहुंच जाते हैं, जिसके अंदर ये रात में रहने का डिसाइड कर लेते हैं। पर जब ये लोग अंदर घुसते हैं तो बाहर हम डेमोनिक हैंड्स को देख पाते हैं, यानी कि जैसा कि स्वामी जी ने यहाँ पर कहा था कि अगर वो चोरी करेगा तो यहाँ पर पहुंचेगा भूत बंगले के अंदर, तो शायद से ये वही हो सकता है। अब ये डिमोनिक हैंड जमीन से बाहर आते हैं और घर के अंदर जाने के बाद भी लगातार प्रेम बार बार दीक्षा से फ्लर्ट करते जा रहा था। और अब ये लोग पूरे घर में घूमते हैं और अपने आप को एक दूसरे से इंट्रोड्यूस करते हैं। अब ये सभी डरे हुए थे, इसलिए एक जगह हॉल में ही सारे मिलकर सो जाते हैं। लेकिन रात को कन्हैया उठकर चोरी करने लगता है, जिसको ऐसा करते देख नंदी पकड़ लेता है। इसलिए तब कन्हैया को सारा सामान जो भी उसने चुराया था वो वापस वहीं रखना पड़ता है। अब ये लोग वापस सोने जा रहे थे, लेकिन नंदी दीक्षा को देखकर डर जाता है और उससे कपड़े बदलने को कहता है। तब दीक्षा वहां पर रखे कुछ कपड़े पहन लेती है और इसके बाद ये लोग वापस सो जाते हैं। अब प्रेम जो कि दीक्षा के बगल में सो रहा था वो दीक्षा को किस करने का डिसाइड करता है, लेकिन अचानक से दीक्षा हवा में उड़कर बार बार अपनी पोजीशन चेंज करने लगती है। खैर अब प्रेम दो बार और कोशिश करता है, लेकिन सेम चीज होती है। लेकिन तभी इन्हें एक लड़की के चिल्लाने की आवाज आती है जो कि ऊपर बंधी हुई थी। ये लोग इस लड़की को फ्री करते हैं और उससे सब कुछ पूछने लगते हैं, लेकिन बाद में उनको पता चलता है कि वो लड़की गूंगी है, इसलिए ये सभी उसको नीचे सोफे पर जाकर बैठा देते हैं और उसे सोने का बोलकर खुद भी सो जाते हैं। अब रात में प्रेम, जिसका मन अभी भी दीक्षा को किस करने का था, वो वापस से अपने काम पर लग जाता है। लेकिन तभी इन सबको वापस से किसी के चिल्लाने की आवाज आती है। अब तभी ये सब देखते हैं तो वो लड़की उठी हुई थी और बहुत ही ज्यादा क्रीपी वे में इन सब की तरफ देख रही थी। ये देखकर कन्हैया नींद खराब करने के लिए बच्ची के ऊपर चिल्लाने लगता है। खैर अब ये बच्ची इन सभी को बहुत ही बुरी तरह पीटने लगती है। साथ ही साथ वो नंदी को खत्म करने वाली थी, लेकिन तभी उसको फोन उसकी बेटी का आता है, जिसकी रिंगटोन उसकी बेटी की आवाज की थी, जिसको सुनकर ये बच्ची वहीं रुक जाती है और खुद भी एक छोटी सी बच्ची की तरह एक्ट करते हुए अपने माँ बाप के बारे में पूछने लगती है। ये देखकर सभी बहुत शॉक्ड हो जाते हैं और तब कन्हैया को लगता है कि ये लड़की इनको बेवकूफ बना रही है, इसलिए ये वापस से उसे बुरा भला बोलने लगता है, जिसको सुनकर बच्ची भड़क जाती है और पास में रखी हुई तलवार को उठाकर कन्हैया को मारने के लिए बढ़ती है। लेकिन तभी वहां टीवी चालू हो जाता है, जिसके अंदर एक एंकर शो को होस्ट कर रही थी। ये देखकर लड़की भी अपना नाम मैरी बताते हुए एंकरिंग करने लगती है और ये देखकर बाकी सब वापस से कुछ न कुछ सोचने लगते हैं। अब कन्हैया फिर से गलती करता है और उसको बहुत ही बुरा भला बोलता है, जिसके चलते ये बच्ची उसे फिर से मारने पीटने लगती है। लेकिन अब इस बच्ची की नजर नटराज की मूर्ति पर पड़ती है, जिसके चलते वो बहुत अच्छा डांस करती है और सबको ये लगता है कि या तो ये मेंटली अनस्टेबल है या फिर इसके अंदर एक से ज्यादा आत्मा है, इसलिए सब मिलकर इस लड़की को सुनाने लगते हैं और वो बच्ची रोने लगती है। खैर अब इनकी बातों से इस बच्ची को काफी गुस्सा आ जाता है, जिसके चलते वो सबको मारने पीटने लगती है। लेकिन यहाँ पर प्रेम तो खाली दीक्षा से शादी करना चाहता था, ऐसी सिचुएशन में भी उसे शादी करनी थी। लेकिन तभी नंदी का फोन बज पड़ता है, जिससे कि ये बच्ची फिर से छोटी सी बच्ची बनने लगती है और ये देखकर यहाँ पर नंदी सिचुएशन को संभालने के लिए प्रेम को लड़की का बाप बना देता है और दीक्षा को मम्मी बना देता है। साथ ही साथ नंदी और कन्हैया इसके चाचा और मामा बन गए थे।
खैर अब इसके बाद में थोड़ा सा फैमिली ड्रामा होता है, लेकिन रात को ये बच्ची दीक्षा और प्रेम को मारने लगती है, जिसको देखकर नंदी और कन्हैया गाना गाते हैं तो वो डांस करने लगती है। और अब वापस से वो छोटी बच्ची के रूप में आकर पिज्जा ऑर्डर करने के लिए कहती है। अब पिज्जा वाला वहां पर आता है जो कि बहुत ही अजीब इंसान था, औरतों की इज्जत नहीं करता था। साथ ही साथ अपनी गर्लफ्रेंड से अबॉर्शन करने की बात कर रहा था, जिसको सुनते ही ये बच्ची गुस्से में आ जाती है और उसको मारने लगती है। खैर अब ये सबको वापस से मारने ही वाली थी, लेकिन तभी घर का जो मालिक होता है वो वहां पर आ जाता है, जो कि कोई और नहीं बल्कि वही करोड़पति था जिसको हमने मूवी की शुरुआत में दान धर्म करते हुए देखा था, और इसने ही इस बच्ची को यहाँ पर पकड़ के रखा था। यहाँ पर वो अपने साथ स्वामी जी को भी लेकर आया था, जो कि इस बच्ची को देखकर ही समझ जाते हैं कि इसके अंदर काफी सारी आत्माएं हैं और वो उसको अपनी शक्ति से काबू में करते हैं। वो इस बच्ची से पूछताछ करना शुरू करते हैं कि आखिर उसके अंदर कौन कौन है, तो तब जाकर ये जवाब आता है कि उसके अंदर नजिया, महालक्ष्मी, मैरी और कावेरी की आत्माएं हैं, जिनके मम्मी पापा नहीं थे और ये चारों ही इस गूंगी लड़की के साथ उसी अनाथ आश्रम में रहा करती थीं, जिसके अंदर वो करोड़पति दान धर्म किया करता था। लेकिन ये सारी चीजें बुरी चीजों को छुपाने के लिए थीं। असल में वो इन सबको एक एक करके ले जाया करता था और अपनी हवस का शिकार बनवाया करता अपने दोस्तों से और खुद। बात रही कि यहाँ पर ये सभी आत्माएं डांसर, पुलिस ऑफिसर और पेंटर वगैरह की एक्टिंग क्यों कर रही थी, तो असल में लक्ष्मी एक डांसर, नाजिया एक पुलिस ऑफिसर, कावेरी एक पेंटर बनना चाहती थी और माया एक एंकर। इसलिए ये आत्माएं ऐसा बिहेव किया करती थी। और ये आदमी इतना अच्छा बिहेव किया करता था कि सभी इसको डैडी बोलकर बुलाया करते थे, जिसके चलते इसने इस गूंगी लड़की को भी ले जाने का डिसाइड किया। लेकिन उसको पता चल गया था कि इस लड़की को सब कुछ पता है, जिसके चलते डैडी ने उसको यहाँ पर बांध दिया था। लेकिन जब अपनी साथी को ऐसे मुसीबत में इन आत्माओं ने देखा तो उसके शरीर को इसने पजेस कर लिया। वहां से फिर उसने सभी गुंडों को भी भगा दिया था और इसके चलते ही डैडी यहाँ पर स्वामी जी को लेकर आए थे। और उसी सेम रात पर यहाँ कन्हैया, प्रेम, दीक्षा और नंदी भी आ गए थे। खैर अब कहानी प्रेजेंट टाइम में आती है तो डैडी इसको झूठा बताने लगता है, लेकिन स्वामी जी जानते थे कि डैडी झूठ बोल रहा था, जिसके चलते स्वामी जी सारी आत्माओं को बॉटल के अंदर कैद कर लेते हैं। लेकिन डैडी की हरकतें देखने के बाद में स्वामी जी समझ जाते हैं कि उन्होंने गलती करी है, जिसके चलते वो आत्माओं को फ्री कर देते हैं। और जो आत्मा होती है वो प्रेम और उसके साथियों में आ जाती हैं और अब डैडी के साथियों के साथ लड़ने लगती हैं। तब डैडी भी खुद यहाँ से डरकर भागने लगता है और बाहर जाने पर उसे काफी सारे अघोरी मिलते हैं जो कि बुरी शक्तियों का साथ दिया करते थे। इसलिए वो डैडी की मदद करते हुए प्रेम और उसके साथियों से लड़ने लगते हैं और ये चार आत्माएं इन सभी के सामने बहुत ही ज्यादा कमजोर पड़ रही थी, इसलिए अब प्रेम भी इनसे लड़ते हुए बेहोश हो जाता है। तब दीक्षा सामने आती है और उन सभी आत्माओं को चिल्ला चिल्ला कर इनकी मदद करने को बुलाती है, जो कि मरने के बाद भी नाजिया जैसी लड़कियों की मदद करना चाहती थी।
ये देखकर सारे अघोरी हंसने लगते हैं, लेकिन तभी यहाँ पर काफी सारी आत्माएं आ जाती हैं जो कि सब की सब प्रेम के अंदर समा जाती हैं। तब प्रेम सभी अघोरियों को बहुत बुरी तरह से मारता है और साथ ही साथ अंत में वो इनके गुरु को भी मार देता है। ये देखकर डैडी वापस से यहाँ से भागने की कोशिश करने लगता है, लेकिन अब नाजिया, कावेरी और बाकी सब इसे यहाँ से भागने नहीं देती और डराते हुए उसे एक कब्र में दफन कर देती हैं, वो भी जिंदा, जिससे कि सब शांत हो जाता है और अब वो गूंगी लड़की वापस से अपनी सहेलियों से मिलती है। और यहाँ पर अब दीक्षा और प्रेम भी अंत में इनसे बात करते हुए वादा करते हैं कि अनाथ बच्चों के लिए इनसे जितना हो पाएगा वो करेंगे, जिसके बाद में वो चारों आत्माएं भी मुक्त हो जाती हैं और ये लोग खुशी खुशी बात करने लगते हैं, जहाँ पर अब दीक्षा भी प्रेम से शादी करने के लिए तैयार हो गई थी, यानी कि फाइनली उसने अपने पुरानी चीजों को खत्म कर दिया। जितना भी बुरा कुछ उसके पूर्वजों ने किया था उसने उसको अच्छे में बदल दिया था। और नंदी को भी यहाँ पर स्टोरी मिल गई थी, साथ ही साथ कन्हैया भी चोरी छोड़कर नंदी का असिस्टेंट बनने का डिसाइड करता है और बूम, इसी के साथ में ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी एक Telugu comedy horror social movie की कहानी। उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल के ऊपर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मैं आप सबको मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।